ओम शांति। मेरा भारत स्वस्थ भारत के अंतर्गत आज स्वस्थ परिचर्चा में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कहते हैं कि परिवर्तन प्रकृति का नियम है और उस अनुसार हर एक को बदलना होता है। जीवन के पड़ाव में देखा जाए तो सबसे पहले बाल अवस्था, युवा अवस्था, किशोर अवस्था, वृद्ध अवस्था, इनसे गुजरना ही पड़ता है और उसके साथ साथ कुछ बदलाव भी आते हैं, शारीरिक बदलाव भी और मानसिक बदलाव भी आते हैं। तो आज हम बात करने जा रहे हैं इस स्वस्थ परिचर्चा में एक खास विषय पर जो है मेनोपॉज, जो महिलाओं से संबंधित है। इसके पहले एपिसोड में भी हम जो चर्चाएं करने आए हैं महिलाओं के स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर, और आज भी ये गंभीर विषय है मेनोपॉज, और उसके लिए हमारे बीच में है डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, स्त्री रोग विशेषज्ञ। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपका इस स्वास्थ्य परिचर्चा में बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार, ओम शांति।
नमस्कार, और शांति।
तो जैसे मैंने कहा कि परिवर्तन प्रकृति का नियम है, तो जैसे कि स्टेज आती है जिसको हम मेनोपॉज कहते हैं, तो ये मेनोपॉज क्या है और किस उम्र से शुरू होती है, ये हमारे दर्शकों को बताइए।
जी। मेनोपॉज या इसको रजोनिवृत्ति हिंदी में कहा जाता है।
जी।
ये एक ऐसी स्टेज है जो हर महिला को इससे गुजरना पड़ता है। और जब भी मासिक धर्म शुरू होता है तो उसको हम मेनार्की कहते हैं, और जब एंड होता है तो उसको मेनोपॉज कहते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी, जब एंड होता है उसको मेनोपॉज कहते हैं।
उसको हम मेनोपॉज कहते हैं, अर्थात मासिक धर्म का बंद होना।
जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये जो स्टेज होती है ये आ, कुछ समय तक चलती है।
जी।
इसकी शुरुआत होती है लगभग ये चालीस के बाद स्टार्ट होता है, फोर्टी के बाद यूजुअली स्टार्ट होता है और फोर्टी फाइव तक हो जाता है, कई लोगों का फिफ्टी टू तक चलता है।
जी, जी। हम्म, हम्म। जी।
को तो कोई इसमें भी कोई फिक्स एज नहीं है कि इसी एज में होगा, लेकिन एवरेज अगर कहा जाए तो फोर्टी फाइव ईयर्स में ये मेनोपॉज होता है।
जी। आ, जैसे कई महिलाओं को जब इस स्टेज से गुजरना पड़ता है तो उस समय वो घबरा जाती हैं या समझती नहीं हैं, तो उस स्थिति में महिलाओं को क्या करना चाहिए या उनके लिए आप क्या जानकारी देना चाहते हैं?
जी जी।
या वो उसको कई बार बीमारी का रूप ले लेती कि हमको कोई बीमारी हो गई है।
हाँ, तो पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि नॉर्मल मेनोपॉज क्या है।
हम्म। जी।
तो नॉर्मल मेनोपॉज जो होता है उसमें जैसे हर मंथ साइकिल होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, तो धीरे धीरे वो कम हो जाता है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
कभी दो महीने में आता है, कभी तीन महीने में आता है और ब्लीडिंग भी कम हो जाती है।
जी।
तो ये नेचुरल मेनोपॉज कहलाता है।
हम्म, हम्म।
और धीरे धीरे एकदम एंड हो जाता है।
जी।
और इसके साथ थोड़े बहुत प्रॉब्लम नॉर्मल लोगों को होते हैं, ऐसे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होते हैं कि थोड़े थोड़े सिम्टम स्टार्ट हो जाते हैं।
हम्म हम्म।
हाँ, ये ज़रूर होता है किसी किसी को अर्ली या प्रीमैच्योर मेनोपॉज हो जाता है।
जी।
जैसे कि अगर 40 के पहले 35 में हो गया तो वो भी थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होता है।
हम्म हम्म।
और क्योंकि इसमें भी थोड़े, क्योंकि हार्मोनल चेंजेस होते हैं तो बॉडी में भी चेंजेस हो जाते हैं।
हम्म हम्म।
और दो तरह का मेनोपॉज होता है, जैसे हमने पहले भी चर्चा की थी कि एक सर्जिकल मेनोपॉज होता है, एक नेचुरल मेनोपॉज होता है।
जी। जी।
तो मान लीजिए किसी का ऑपरेशन हुआ है और हिस्टेरेक्टॉमी, हिस्टेरेक्टॉमी अर्थात यूट्रस का निकल जाना और उसके साथ दोनों ओवरीज का निकल जाना, अंडाशय का निकल जाना, जिससे कि एस्ट्रोजन हार्मोन रिलीज होता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो जब वो रिलीज होना बंद हो जाता है क्योंकि ऑपरेशन हुआ ना तो वो निकल गया, तो फिर हार्मोन अब बंद हो गया शरीर में, तो उसके साइड इफ़ेक्ट तो होंगे ही।
जी जी जी। हाँ जी। हम्म।
तो उसके जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जो जिसको हमने पहले भी चर्चा की थी कि सर्जिकल मेनोपॉज कहा जाता है।
जी।
तो सर्जिकल मेनोपॉज जो होता है इसमें थोड़ी तकलीफ़ें ज़्यादा होती हैं उसकी डेफिशिएंसी के कारण, और जो नेचुरल होता है उसमें कम होता है।
कम होता है।
तो कभी-कभी महिला को, जैसे हमने प्रीमैच्योर मेनोपॉज की बात की, कभी-कभी महिला को 55 इयर्स तक होता रहता है।
हम्म हम्म। जी जी।
मतलब वो भी अगर ज़्यादा होता है तो फिर डॉक्टर को बतलाना चाहिए, क्योंकि 50-52 तक एवरेज हो जाता है।
हम्म।
और कभी-कभी 55 तक इसलिए भी होता है क्योंकि हेरिडिटरी, मतलब उनकी मदर को अगर लेट मेनोपॉज हुआ है तो चांसेस हैं कि आपको या किसी को भी जो लेट हो सकता है।
हम्म हम्म। जी।
लेकिन अगर ब्लीडिंग ज़्यादा होती है तो फिर ज़रूर डॉक्टर को इन्फॉर्म करना चाहिए, उसमें कोई घबराने की बात नहीं है।
जी।
तो ये नेचुरल नॉर्मल मेनोपॉज है, इसमें कोई बात नहीं है।
कोई घबराने की बात नहीं है। जी।
ऐसा
ये दर्शकों को कह सकते हैं कि ये हर एक के साथ होता है और ये कोई समस्या नहीं है।
हर एक के साथ होता है, ये कोई समस्या नहीं।
जी, एक स्टेज को पार करना है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आ, ये तो ही मेनोपॉज की बात है और कुछ आपने उसमें कारण भी बताए, लेकिन इसमें क्या कुछ महिलाओं को इसमें समस्याएं आ सकती हैं क्या?
जी जी। वैसे तो मेनोपॉज एक ऐसी स्टेज होती है जो ट्रांजिशन पीरियड कहलाता है और इसमें ओवरी अपना काम करना बंद कर देती है।
जी। हम्म हम्म।
तो इस फेज़ को थोड़ा सा एक्सेप्ट करने के लिए महिला को तैयार होना चाहिए, क्योंकि ए से लेकर जेड तक थोड़ी थोड़ी समस्याएं आ सकती हैं।
जी। जी। आती हैं।
जैसे हम कहें कि एंग्जाइटी हो सकती है, स्ट्रेस उस समय हो सकता है, बैक केक चालू हो जाता है क्योंकि कैल्शियम की डेफिशिएंसी भी स्टार्ट हो जाती है, ऑस्टियोपोरोसिस जिसको कहते हैं कि बोन जो होते हैं उसमें कैल्शियम की कमी के कारण थोड़े छिद्र जैसे बनने लगते हैं।
जी जी। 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 जी जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
कैल्शियम की कमी से तो बैकएक भी होने लगता है, बहुत सारे जॉइंट पेन भी होने लगते हैं, कार्डियक प्रॉब्लम भी होने लगती है।
जी। जी, जी। हाँ जी।
जैसे हमने पहले चर्चा की थी कि 45 के पहले तक पुरुष की अपेक्षा महिला जो होती है सेफ रहती है, क्योंकि ईस्ट्रोजन हार्मोन रहता है।
हम्म, हम्म। जी, जी। जी, जी।
लेकिन मेनोपॉज के बाद ये प्रॉब्लम महिला में बढ़ जाती है क्योंकि ईस्ट्रोजन कम हो जाता है।
बढ़ बढ़ जाती है, कम होता है।
फिर डिप्रेशन भी हो जाता है, थोड़ी सी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम भी हो जाती है, तो ये भी होने लगता है, डिप्रेशन भी हो जाता है।
अच्छा, डिप्रेशन हो जाता है।
फिर आई प्रॉब्लम भी होने लगती है क्योंकि कैटरेक्ट डेवलप हो जाता है, हाँ, थोड़ा सा देखने में भी प्रॉब्लम हो जाती है।
जी, जी। हम्म, हम्म।
और मेन जो प्रॉब्लम होती है वो हॉट फ्लशेस होती है, वो बहुत इम्पॉर्टेंट है।
जी, जी।
वो किसी किसी महिला को तो इतना ज़्यादा होता है कि उसको लाइफ में रहना मुश्किल हो जाता है।
जी, जी।
तो इसमें पसीना आता है, घबराहट होती है और महिला रात में जागती है, बीच बीच में उठकर जाती है, जैसे हार्ट अटैक में होता है ना, वो प्रॉब्लम होती है।
जी, जी। तो इसमें क्या करना चाहिए? जब बहुत ज़्यादा घबराहट होती है, गर्मी लगती है, तो उस समय महिलाओं को क्या करना चाहिए?
हाँ।
या कुछ ठंडा खाना चाहिए या ठंडी हवा में रहना चाहिए, क्या कर सकती हैं?
हाँ। <laughs> ये तो ठीक है कि अगर उसको घबराहट हो रही है तो वो अपने आप ही वो खिड़की के पास जाती है और उसको ऐसा लगता है कि हाँ हम जाएं, तो दो चार जो हॉट फ्लैशेस आते हैं उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जी।
वो उसको काउंसलिंग से ही, मतलब अगर हम उसको समझाते हैं कि आपका ये जो ट्रांजिशन पीरियड है तो थोड़े दिन तक चलेगा और वो ठीक हो जाएगा।
हम्म, हम्म।
लेकिन ये जो हॉट फ्लैशेस होते हैं वो उसका एक तो कारण यही है क्योंकि ईस्ट्रोजन हार्मोन कम हो जाता है, इसलिए हॉट फ्लैशेस होते हैं।
हम्म, हम्म।
और दूसरी बात जो होती है
हम्म, हम्म।
कि हॉट फ्लैशेस कईयों को बहुत ज़्यादा होती है।
अच्छा।
और जब मेनोपॉज होता है, जैसे मान लीजिए 45 में मेनोपॉज हुआ, लेकिन ये हॉट फ्लैशेस जो होते हैं वो पहले से स्टार्ट हो जाते हैं, कईयों को ऐसा होता है और कई सालों बाद तक चलते रहते हैं।
हम्म, हम्म। जी। अच्छा। अच्छा।
जैसे हमें कभी महिला मिली थी, एक बार हम ट्रेवल कर रहे थे, तो उस महिला ने हमको बताया कि हमारा जो है वो ऑपरेशन हुआ था, हिस्टेक्टोमी हुआ था, लेकिन उसका यूट्रस तो निकाला था लेकिन ओवरीज नहीं निकाली थी।
हम्म, हम्म। जी। हम्म। जी।
उस समय ओवरीज नहीं निकाली हुई थी और करीब 10 साल पहले उसका ऑपरेशन हुआ था।
जी।
लेकिन उसको हॉट फ्लशेस उस समय तो नहीं हुए, तो हॉट फ्लशेस अभी स्टार्ट हो गए।
हम्म, हम्म। अभी मेनोपॉज की एज थी क्या?
हाँ, मेनोपॉज की एज, क्योंकि अब वो 45 साल की हो गई थी, उस समय नहीं थी, 35 साल की थी।
अच्छा, उस समय नहीं थी, अभी हुई।
तो जो ओवरीज जो छोड़ दी थी, है ना, जब ओवरीज छोड़ दी थी तो वो ओवरीज अपना काम कर रही थी, भले यूट्रस निकल गया था, लेकिन हाँ हाँ, तो उस समय अंडाशय या ओवरीज थी जो कि हार्मोन प्रोड्यूस कर रही थी, इसीलिए भले यूट्रस निकला लेकिन उसको मेनोपॉज के सिम्टम नहीं थे।
जी, जी। हम्म, हम्म। जी, जब 45 वर्ष की उम्र हुई तब। जी। जी।
तो और अभी जो है उसका अब ओवरी ने काम करना बंद कर दिया, तो वो अभी 45 के आसपास वो स्टार्ट हो गया।
हम्म। हम्म।
लेकिन हॉट फ्लैशेस का कारण सिर्फ ये नहीं है, कभी-कभी थायराइड प्रॉब्लम जो होती है ना, उसमें भी ये होती है।
जी जी। जी।
थायरोटॉक्सिकोसिस जो होता है तो उसमें भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो जब बहुत ज़्यादा हॉट फ्लैशेस होता है, वैसे तो अगर वो एक्सरसाइज करती है, थोड़ा डेली रूटीन अच्छे से रखती है, डाइट रखती है, तो थोड़ा कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन अगर नहीं कंट्रोल होता है तो इसमें हमको ट्रीटमेंट देना पड़ता है।
जी जी।
और इसमें हम इसको कहते हैं H R T, hormone replacement therapy, क्योंकि ईस्ट्रोजन की डेफिशिएंसी से है तो हम ईस्ट्रोजन उसको, ईस्ट्रोजन भी देते हैं।
ji. जी जी।
कभी-कभी अगर यूट्रस है तो हमको प्रोजेस्ट्रॉन भी देना पड़ता है साथ में।
जी।
तो ये तो हॉट फ्लैशेस बहुत तकलीफ के दायक होता है कई लोगों को।
जी। आ, जैसे आपने बताया डॉक्टर पुष्पा जी कि आई प्रॉब्लम भी होती है और साथ में स्ट्रेस भी अब डिप्रेशन भी बढ़ने लगता है, तो उस समय और जी जी।
हाँ। हाँ, इसके अलावा भी और प्रॉब्लम होती है, सिर्फ ये नहीं कि आई प्रॉब्लम ही होती है, शरीर के और हिस्से जैसे कि हमने कहा कि जॉइंट पेन हो जाता है, फिर उसके बाद फटीग मतलब कमजोरी लगने लगती है, है ना।
जी जी। हम्म हम्म।
अब वो तो अ, अब एज हो रही है तो सारी बॉडी के सेल्स काम करना थोड़ा सा कम कर देते हैं, तो वो भी हो जाता है।
जी।
उसके बाद जो वेजाइना होता है, वेजाइना में सेनाइल वेजिनाइटिस इस एज में बहुत कॉमन है, और यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, हाँ, क्योंकि सारे सेल्स जो होते हैं एट्रोफी होने लगते हैं, तो एट्रोफी होने के कारण वेजिनाइटिस होगा, एंडोमेट्राइटिस होता है।
हम्म हम्म। जी। जी जी।
जैसे एंडोमेट्रियम हमने बताया था ना, जो कि यूट्रस के अंदर की जो लाइनिंग होती है उसको एंडोमेट्रियम कहा जाता है, तो उसको जब इन्फ्लेमेशन होता है तो उसको एंडोमेट्राइटिस कहते हैं। तो एंडोमेट्राइटिस हो जाता है, वेजिनाइटिस हो जाता है और यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, ये सारे इन्फेक्शन जो हैं ज़्यादा कॉमन होते हैं उस समय।
जी। तो उस समय महिलाओं को अपने आप को एक्टिव रखने के लिए या कुछ अपने मन को बहलाने के लिए क्या करना चाहिए?
हम्म। हाँ, उस समय बहुत इम्पोर्टेंट है।
क्योंकि महिला उस समय थोड़ी फ्री हो जाती हैं घर परिवार से उस एज में, तो क्या करना चाहिए?
हम्म। बिल्कुल, ये मेनोपॉजल सिम्टम कई लोग बहुत ज़्यादा महसूस करते हैं और कई लोग कम महसूस करते हैं।
जी। हम्म हम्म। अच्छा।
ये डिपेंड करता है, जैसे कहते हैं ना, अगर आप खाली हो तो आपने अपने आप को किसी में बिजी नहीं रखा है, तो थोड़ी सी भी जो तकलीफ होती है वो बहुत ज़्यादा महसूस होती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और अगर अपने आप को आपने बिजी रखा है तो ये एज एक तरह से ब्लेसिंग भी है,
हम्म। जी।
क्योंकि अभी तक आप परिवार में बिजी थे, हाँ, आपकी बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थी, बच्चे बड़े हो रहे थे, अब बच्चे भी सेटल हो जाते हैं।
कुछ और अच्छा करने के लिए। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी जी।
जब बच्चे सेटल हो जाते हैं तो आपको अब लाइफ मिली हुई है बहुत अच्छा, आप इस लाइफ को एंजॉय कर सकते हो।
हम्म। और कुछ अच्छा करने के लिए। जी।
तो एंजॉय करने का सबसे अच्छा लाइफ है कि आप किसी को कुछ देना प्रारंभ कर दो।
जी।
देना प्रारंभ कर दो मतलब आप कुछ सोशल सर्विस में लगो, क्योंकि आपकी वैसे भी अब जिम्मेवारियां तो पूरी हो गई हैं, हाँ? और अगर मान लो आप वर्किंग भी रहे हो तो अब आपकी रिटायरमेंट वाली एज आ जाती है और आपके पास इतना आपने अपना रख लिया होता है सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो अब आपको ज़्यादा पैसे की भी ज़रूरत नहीं होती है।
जी। जी।
तो ये सबसे अच्छा तरीका है कि आप सोशल सर्विस करो। सोशल सर्विस आप किसी भी तरीके का कर सकते हो, क्योंकि ये मनोवैज्ञानिक सिद्धांत है कि आप अगर किसी को खुशी देते हैं तो जीवन में वो खुशी रिटर्न होकर आती है।
हम्म हम्म। हम्म जी जी।
तो अब जैसे कि एक बात आपने ध्यान दिया होगा जो हमने कहा कि इस एज में डिप्रेशन भी होता है, क्योंकि लोनलीनेस लगती है ना, अब बच्चे अलग हो जाते हैं और आप अगर बहुत ज़्यादा अटैच हो तो लगता है कि वो बच्चा मेरे साथ था, मेरा बेटा, और अब देखो वो दूर हो गया है, अब मुझे पूछता नहीं है, तो अपने में बिजी हो जाते हैं।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। अब वो बच्चे तो अपने में बिजी हो गए हैं। जी।
भाई उनकी भी अपनी मजबूरियां हैं और आपकी अपनी है।
अपनी लाइफ होती है जी। जी।
भाई आप खाली हो लेकिन वो बिजी हो गए हैं, नहीं तो आपको करना पड़ेगा।
जी जी।
आप तो पेरेंट्स हो ना, तो पेरेंट्स जैसे आपने बच्चों को दिया तो बच्चों को अब देखभाल की आवश्यकता नहीं है, तो इस समाज में बहुत लोगों को आवश्यकता है।
हम्म हम्म।
और तो आप अगर कुछ सोशल सर्विस में लग जाएं तो बहुत अच्छा है। और दूसरी बात कि इस समय आपकी जो हॉबीज़ हैं, किसी-किसी की जो हॉबीज़ होती हैं ना, हाँ, वो आपने समय की कमी के कारण कभी किया नहीं है उसको, तो किसी को संगीत की हॉबी होती है तो आप इस समय संगीत भी सीख सकते हो।
हम्म हम्म। जी जी। किया नहीं होगा। जी।
और संगीत का वैसे भी हमारे मन पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है।
माना जो भी आपके अंदर कला वो अभी आप इसको यूज़ कर सकते हो।
कला, हाँ, हाँ। और तो संगीत तो बहुत ही अच्छा, आपको चलो हॉबी नहीं भी रही हो तो उस समय आप नई कलाएं, कई लोग ऐसे होते हैं जो कि नई कलाएं सीखते हैं इस एज में, कई पेंटिंग सीखना प्रारंभ करते हैं, आपने नहीं भी किया है और आपको लग रहा है कि हम कुछ करें, तो आप पेंटिंग करोगे, आप अगर कुछ डांस भी सीख लो, that is good, बहुत अच्छा है, है ना, क्योंकि डांस भी एक तरह का एक्सरसाइज है ना, तो वो भी सीख, हाँ बिल्कुल वो भी सीख सकते हैं।
जी, नई कलाएं सीख लेते हैं। हम्म हम्म। जी हाँ, अच्छा है। जी, एक एक्सरसाइज भी हो जाएगी, तन और मन दोनों ही स्वस्थ हो जाएगा।
तन और मन स्वस्थ रहता है।
जी।
और अ, फिर इसके बाद जो भी आपकी हॉबीज़ हैं। और दूसरी बात, हमको ध्यान रखना चाहिए कि कैल्शियम
जी। हम्म हम्म।
और विटामिन डी हमारे इसमें थोड़ी कमी हो जाती है।
जी। हम्म हम्म।
तो कैल्शियम की जो अमाउंट होता है वो थाउजेंड से वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड इस समय बढ़ जाता है, तो वो हमें एक्स्ट्रा लेना ही चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म।
साथ ही साथ धूप में ज़रूर बैठना चाहिए।
कैल्शियम लेना चाहिए, तो कैल्शियम लेने के लिए क्या करना होता है?
हाँ, कैल्शियम टैबलेट्स आती हैं, वो एक्स्ट्रा लेना ही पड़ता है उस समय।
टैबलेट आती है, अच्छा। जी जी जी।
आप कैल्शियम लो, मल्टीविटामिन्स लो, उस समय क्योंकि उसकी डेफिशिएंसी हो जाती है ना, तो वो लेना बहुत आवश्यक होता है।
जी जी। हम्म हम्म।
और फिर विटामिन डी जो होता है, विटामिन डी जब होता है तभी वो कैल्शियम एब्जॉर्ब होता है, नहीं तो इस एज में फ्रैक्चर के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं।
हम्म हम्म। हड्डियां कमजोर हो जाती
और एक बार हड्डी टूट गई तो फिर उसके बाद जुड़ना भी थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वैसे ही जो नॉर्मल जो हार्मोन्स होते हैं वो थोड़े से कम हो जाते हैं।
जी। हम्म हम्म। कम हो जाते हैं।
तो विटामिन डी के लिए धूप सबसे अच्छा होता है।
हम्म हम्म।
10 बजे से लेके 3 बजे तक की जो धूप होती है बहुत अच्छी होती है। तो आधे एक आधे घंटे भी अगर पर डे बैठते हैं तो वो विटामिन डी सफिशिएंट मिल जाता है, क्योंकि उसके प्रेजेंस में ही वो एब्जॉर्ब होता है।
हम्म।
तो डाइट का भी हमको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए और इन सब अगर हम थोड़ी-थोड़ी बातों का ध्यान रखते हैं तो मेनोपॉज में एक ब्लेसिंग है, ना कि वो तकलीफ़ की बात है।
जी। खुद भी खुश रहेंगे और सबको भी खुशी बांटेंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
आ, ये तो हुई कुछ मेनोपॉज के एज में कि महिलाओं को क्या करना चाहिए, ये कुछ बातें। मेनोपॉज स्टेज में जब हम पहुंचते तो उसके क्या लक्षण होते हैं, वो बताइए।
लक्षण, हाँ।
जी।
मेनोपॉज एक ट्रांजिशन पीरियड होता है।
हम्म हम्म।
तो हम वैसे चर्चा भी करते आ रहे हैं कि जब मेनोपॉज शुरुआत होती है तो धीरे-धीरे मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होती है वो इर्रेगुलर होने लगती है, अर्थात वो धीरे-धीरे उसका ड्यूरेशन बढ़ने लगता है।
हम्म हम्म हम्म। जी।
और साथ ही साथ हमारे बॉडी में भी हमको थोड़े से चेंजेस लगने लगते हैं कि ये जो हमने बतलाए सिम्टम बतलाए थे ना अभी कि किसी किसी को हॉट फ्लैशेस आने लगते हैं, तो फिर समझना चाहिए कि मेनोपॉज स्टार्ट हो रहा है, उसके कारण ये हो रहा है।
हम्म। जी जी। ये आपने लक्षण बताए थे। जी। जी जी।
और थोड़ी सी बोन्स में भी या हमको वीकनेस थोड़ी सी लगने लगती है, तो फिर ऐसा, क्योंकि मेन जो होता है मेंसेस से ही पता चलता है कि हमारा ये साइकिल स्टॉप हो रहा है, क्योंकि कहते ही हैं उसके डेफिनेशन ही यही है कि स्टॉपेज ऑफ मेंसेस।
जी जी। जी। जी, जैसे आपने बताया 45 से 50 वर्ष की उम्र में मेनोपो जी मेनोपॉज स्टेज शुरू हो जाती है।
हाँ, 45 से 50 के लगभग मेनोपॉज स्टेट हो जाता होता।
अगर उसके बाद बावन पचपन साल के आगे है तो क्या सही है या फिर कम?
हम्म। हाँ, वो हाँ, वो तो कम और ज़्यादा, ये कम प्रीमैच्योर मेनोपॉज कहलाता है।
हम्म।
और बाद में जो है 55 इयर्स में कभी-कभी फाइब्रॉइड की प्रॉब्लम भी हो जाती है, गठान की प्रॉब्लम भी हो जाती है, उसके कारण हो जाता है।
जी। जी।
तो डॉक्टर को तो वैसे ही दिखाना चाहिए और कुछ टेस्ट तो करने ही चाहिए मेनोपॉज के समय में।
हम्म। आ, डॉक्टर पुष्पा जी, तो मेनोपॉज की बात हुई, क्या इसके अलावा भी और कुछ समस्याएं हो सकती हैं?
हाँ, मेनोपॉज के अलावा जो सारे,
उस एज में और कोई समस्याएं आ सकती हैं?
हाँ, जैसे सारे सिस्टम्स जो होते हैं ना हमारे बॉडी के, मेनोपॉज का अर्थ ये होता है कि जब हार्मोन डेफिशिएंसी हो गई तो हमारे बॉडी के डिफरेंट सिस्टम, जैसे हमने बताया कि ऊपर से लेके नीचे तक, तो उनमें हर सिस्टम इन्वॉल्व हो सकता है।
जी जी जी। हम्म। जी। जी जी।
डायबिटीज़ भी बढ़ सकती है इस समय।
अच्छा।
इस समय टाइप 2 डायबिटीज़, इसकी भी संभावना अगर आपके हेरिडिटरी, आपकी फैमिली हिस्ट्री है तो इस समय डायबिटीज़ भी हो सकता है, थायराइड प्रॉब्लम भी इस समय बढ़ जाती है और कार्डियक प्रॉब्लम तो बढ़ती ही है।
हम्म हम्म।
तो मतलब सारे सिस्टम इन्वॉल्व हो जाते हैं, किसी भी जो प्रणाली होती है हमारे शरीर की प्रणाली, वो इन्वॉल्व हो सकती है, उसके थोड़े से इन्फेक्शन या कॉम्प्लिकेशन हो सकता है।
हम्म। जी जी। आ, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जैसे आपने बताया कि कुछ भविष्य में कुछ समस्याएं भी हो सकती हैं मेनोपॉज स्टेज में, तो उसमें क्या ध्यान रखना ज़रूरी है, क्या ध्यान हमको रखना चाहिए?
जी जी बिल्कुल। ध्यान हमें अपनी डाइट का ध्यान रखना चाहिए कि हमारी डाइट बहुत हेल्दी होनी चाहिए।
हम्म हम्म। जी।
इस एज में कैल्शियम रिच डाइट लेना चाहिए। कैल्शियम एक्स्ट्रा तो हम लेते ही हैं, लेकिन कैल्शियम रिच डाइट हमको लेना चाहिए।
हम्म हम्म।
और कैल्शियम किस में ज़्यादा होता है? जैसे कि अगर हम दूध लेते हैं, दही लेते हैं, तो इसमें कैल्शियम की मात्रा अच्छी रहती है।
जी।
मेथी होता है ना, मेथी दाने में भी बहुत रहता है।
जी।
रागी एक आता है, रागी में भी कैल्शियम का अमाउंट बहुत ज़्यादा होता है।
हम्म हम्म।
और फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, इनमें सब में ऑलमोस्ट कैल्शियम रहता ही है।
जी।
तो अगर हम हेल्दी डाइट लेते हैं तो वो अच्छा रहता है, हमारी बॉडी के लिए भी रहता है। इसके साथ ही साथ हमें विटामिन्स, मल्टीविटामिन्स भी लेना चाहिए। ड्राई फ्रूट्स अगर हम थोड़े ले सकते हैं वो भी बहुत अच्छा, क्योंकि उसमें भी कैल्शियम रिच, वो भी कैल्शियम रिच होता है।
जी।
तो डाइट का अगर हम ध्यान रखते हैं तो बहुत ही अच्छा।
बहुत अच्छा है।
उसके साथ ही साथ हम दूसरी बात जो ध्यान रखते हैं वो है एक्सरसाइज का।
एक्सरसाइज।
तो एक्सरसाइज भी उसमें वैरायटी होती है।
हम्म। उस एज में कौन सी एक्सरसाइज हमको करनी चाहिए, ऐसी क्या वैरायटी होती है इसमें?
हाँ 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 हाँ। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि जो हम पहले एक्सरसाइज करते थे, जैसे बचपन था हमारा, तो बचपन में तो हम खेलते थे, है ना, तो वही हमारी एक्सरसाइज हो जाती है, अलग से हमको कुछ करना नहीं पड़ता।
हम्म। हम्म हम्म। जी, दौड़ते थे जी। हम्म।
फिर जब हम बड़े होते हैं और इसमें युवा के बाद तो दूसरे प्रकार के कोई बास्केटबॉल खेलने जाता है, ये सब भी एक्सरसाइज हो जाते हैं।
हम्म। जी जी जी।
खेल जो होते हैं ना, आउटडोर गेम्स होते हैं, एक्सरसाइज ही होते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
फिर जब हमारी जो मिडिल एज होती है उसमें भी एक्सरसाइज करते हैं, तो एरोबिक एक्सरसाइज जो होता है वो तो इसमें भी, चाहे वो मिडिल एज हो चाहे मेनोपॉजल एज हो, वो दोनों में सेम रहता है।
हम्म हम्म। जी।
तो डब्ल्यू एच ओ ये कहता है कि दो घंटे तीस मिनट तक एरोबिक एक्सरसाइज, तीस मिनट तक एरोबिक एक्सरसाइज करना चाहिए।
दो घंटे तीस मिनट तक। अच्छा, एरोबिक एक्सरसाइज क्या होती है?
एरोबिक एक्सरसाइज जैसे कि वॉक करना, तेज चलना, साइकिलिंग, ये करते हैं ना, हाँ, तो इस तरह की जो एक्सरसाइज जो होती हैं ये एरोबिक एक्सरसाइज कहलाती हैं।
अच्छा। जी जी। जी जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
फिर इसके अलावा जो दूसरी एक्सरसाइज इस एज में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये तो कॉमन होती हैं जो पहले भी करते हैं और बाद में भी करते हैं, क्योंकि वॉक करने तो सभी जाते हैं, आप देखते होंगे।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
इससे सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि हड्डियाँ भी मजबूत हो जाती हैं।
एक्सरसाइज से।
जितना हम चलते हैं एरोबिक एक्सरसाइज से हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं। फिर दूसरी एक एक्सरसाइज जो कि स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज कहलाती है, क्योंकि हमारे जो जॉइंट होते हैं
हम्म।
हम्म।
वो थोड़े से कड़े हो जाते हैं, तो इसमें फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन रहती है, है ना।
हम्म हम्म।
तो छोटे छोटे एक्सरसाइज जैसे हाथों के हो सकते हैं, गर्दन के हो सकते हैं, शोल्डर जॉइंट के, जो जॉइंट जो एक्सरसाइज होते हैं ये फ्लेक्सिबल हमारी बॉडी को बनाते हैं, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज कहलाते हैं।
हम्म हम्म। जी।
फिर तीसरा जो एक एक्सरसाइज होता है वो स्ट्रेंथ स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज कहलाता है, वो इस एज में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है।
जी। वो उसको कैसे करना होता है?
हाँ, उसको करना इम्पोर्टेंट है और क्यों करना इम्पोर्टेंट है ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जैसे जैसे एज बढ़ती है तो अगर हम इनएक्टिव हैं तो मसल मास कम होता जाता है।
अच्छा।
मसल मास जो होता है ना, जैसे हमारा जो शरीर होता है वो मांसपेशियों से बना है, उसमें मांसपेशियां भी होती हैं, फैट होती हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो अगर एक्टिविटी नहीं रहती है तो धीरे धीरे मांसपेशियां कम होती जाती हैं।
जी।
और मांसपेशियों को अगर हम किसी वजन के अगेंस्ट, ऐसे कई जिम में भी सुविधा मौजूद है, या हम अपने दोनों हाथ में आधा किलो या छोटा सा वजन ले सकते हैं, जैसे पानी भरी बॉटल छोटी छोटी आती है ना, उसको लेकर या हम ऊपर नीचे करते हैं तो थोड़ा सा जो प्रेशर लगता है ना ऊपर जाने के लिए, तो उससे मसल मास जो होते हैं हमारे मजबूत होते हैं।
जी जी। जी।
तो बहुत कठिन एक्सरसाइज की बहुत ज़्यादा वजन लेकर सौ किलो लेकर चले वो नहीं, मतलब थोड़ा सा वजन लेकर अगर हम हाथों को ऊपर नीचे करते हैं तो इससे जो है स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज कहलाती है।
नहीं। जी। आहिस्ते आहिस्ते जी। हम्म हम्म।
वेट के अगेंस्ट करते हैं तो ये अपना बढ़ जाता है।
हम्म हम्म हम्म।
कोई घर में भी कर सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है कि जिम ही जाओ। हाँ, जिम में वैसे स्पेशल सुविधा रहती है कि आप उसको ऐसे खींचते हो, पुल करते हो, वहाँ पर अलग सुविधाएं रहती हैं।
जी जी। हाँ जी। जी।
लेकिन हमारे गांव की माताएं तो जा नहीं सकती हैं। हमारी गांव की माताओं की तो वैसी एक्सरसाइज हो जाती थी, क्योंकि वो जो घड़ा लेती हैं ना, तो घड़ा भी लेती हैं, उठाती हैं, तो अपने आप ही उस तरह से चक्की चलाती हैं।
जी। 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 जी जी।
ऑटोमेटिक जब चक्की चलाती हैं तो क्या होता है, एक्सरसाइज होती है।
जी जी। पहले जो दही बनाते थे, मक्खन निकालते थे।
हाँ, ये भी निकालते थे।
जी जी।
तो गांव में तो वैसे ही, हाँ, लेकिन यह मशीनी युग हो गया है, तो ये जो शहर में तो बिल्कुल ही लोग,
वैसे भी आज भी हो जाती है एक्सरसाइज। हम्म। तो शहर वाले महिलाओं को तो जिम जा सकती हैं, वो जो जा सकती है वो जा ज़रूर जा सकती हैं।
हाँ, लेकिन अभी भी हमारे यहाँ ज़्यादा नहीं जाती हैं।
जी जी।
ऐसा नहीं है कि वो मेनोपॉज आ गया है तो वो स्टार्ट वहाँ पे हो जाएंगे, ऐसा जाना जा, ऐसा नहीं होता है, कम ही जाती हैं।
नहीं। जी जी।
घर में भी एक्सरसाइज कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है।
जी। इस एज में बहुत खुश रहना है, अच्छी डाइट लेनी है, फ्रूट लेने हैं, सब्जियां लेनी है, प्रोटीन लेना है और साथ में जो जैसे पुष्पा जी ने बताया आपको एक्सरसाइज भी करनी है।
हाँ, तो एक्सरसाइज सिर्फ एक नहीं, तीनों प्रकार की एक्सरसाइज ज़रूरी है।
तीनों प्रकार की एक्सरसाइज करनी है।
और योग प्राणायाम भी थोड़ा सा कर सकते हैं।
जी जी जी।
और अगर संगठन में करते हैं और म्यूज़िक के साथ करते हैं तो बहुत अच्छा रहता है।
जी। म्यूज़िक के साथ करते हैं।
तो एक ऐसा कोई संगठन भी ज्वाइन कर लेना चाहिए जहाँ की म्यूज़िकल एक्सरसाइज हो, तो उससे क्या होता है, स्ट्रेंथ भी बढ़ जाती है अपनी।
जी जी। जी जी। हम्म हम्म हम्म।
और ख़ास जो हमारी जो एज होती है इस समय अभी तक अगर हमने डिसिप्लिन लाइफ नहीं जी है तो डिसिप्लिन लाइफ स्टार्ट कर दें तो बहुत अच्छा।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
कभी हमने ध्यान नहीं दिया, हम्म, अगर
अगर हमारी डिसिप्लिन लाइफ रहेगी तो हमें देखकर हमारे जो बच्चे हैं।
हाँ वो बच्चे तो अच्छे होंगे ही, लेकिन हमको खुद को फ़ायदा होगा।
जी। जी, जी।
बच्चों को तो जो होगा तो वो होगा, वो तो बच्चे अब अपना जीवन जिएंगे जैसे भी।
जी, जी।
हम्म, अब हमारी सुने ना सुने कुछ कह नहीं सकते हैं, कुछ कहा थोड़ी जा सकता है कि उनकी अपनी लाइफ है, लेकिन आप अपने आप को तो सुनाओ, ठीक करो।
जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो अगर अर्ली मॉर्निंग, इस समय नींद की भी प्रॉब्लम हो जाती है, नींद कम आती है, लेकिन अगर आप डाइट का ध्यान रखोगे कि आप समय पर खाते हो, मतलब रात में ऐसा नहीं कि तुरंत खाओ और फिर सो जाओ, तो फिर नींद की तो प्रॉब्लम होगी।
हम्म। अच्छा। जी, जी। हम्म। हम्म।
हम्म, तो हम सुबह अर्ली मॉर्निंग उठें, हम्म, अगर डिसिप्लिन लाइफ में अगर थोड़ा हम ध्यान दें कि अर्ली मॉर्निंग उठते हैं अगर चार बजे, और सबसे पहले हमको मन की एक्सरसाइज करना चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
अभी तो हमने तन की एक्सरसाइज की, हाँ मेडिटेशन कहते हैं, तो मन की एक्सरसाइज पहले ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इस समय जो है स्ट्रेस हार्मोन जो वो ख़त्म हो जाते हैं।
जी। जी, जी, मेडिटेशन जिसको कहते हैं। हम्म। जी, जी। जी।
जब आप मेडिटेशन करते हो ना, तो अर्ली मॉर्निंग तन की एक्सरसाइज बाद में करनी चाहिए, मन की एक्सरसाइज पहले करनी चाहिए, जिससे स्ट्रेस हार्मोन जैसे पुराने, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात आप बोल रहे हो।
हाँ जी। जी। हम्म, जैसे पुराने लोग कहते थे मन चंगा कटौती में गंगा। जी।
तो शुरू में हमको मेंटल एक्सरसाइज करना चाहिए। शुरू में अगर हम ट्वेंटी मिनट्स भी कर लेते हैं तो हमको बहुत फ़ायदा होता है।
जी।
सुबह करने का फ़ायदा ये होता है कि जो हमारा अंतर्मन होता है, अंतर्मन या जिसको हम कहते हैं सबकॉन्शियस माइंड, सबकॉन्शियस माइंड जो होता है वो एक्टिव रहता है।
जी, जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
तो सबकॉन्शियस माइंड ही हमारी लाइफ होती है, सबकॉन्शियस माइंड ही हमारी पर्सनालिटी होती है।
जी, जी। जी।
तो सबकॉन्शियस माइंड में अगर हमने पॉजिटिविटी भर ली तो फिर सारा दिन स्वाभाविक है कि वो हमारी खुशी बनी रहती है।
जी। जी, वो सारा दिन काम करेगा सबकॉन्शियस माइंड।
हाँ, तो हाँ, सारा दिन जो होता है ना वो खुशी बाहर फ्लो होती रहती है, इसीलिए सुबह बहुत ज़रूरी होता है।
जी, जी। जी।
और जब नींद भी कम आती है, जैसे हमने कहा ना इस एज में, तो अगर सोने के पहले आधे घंटे मेडिटेशन किया जाए, पॉजिटिव थिंकिंग की जाए, तो उस समय भी सबकॉन्शियस माइंड जागृत रहता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी।
जब सबकॉन्शियस माइंड जागृत रहता है तो उससे भी अपने आप को हम दे सकते हैं, ऑर्डर दे सकते हैं और अपने आप को रिलैक्स कर सकते हैं।
जी।
क्योंकि नींद ना आने का कारण एक तो हार्मोन की डेफिशिएंसी होती है और दूसरा टेंशन हो जाता है क्योंकि अकेलेपन की फीलिंग आती है, तो सबकॉन्शियस माइंड में खुशी भर जाती है, खुशी भर जाती है तो जैसे ही आप जाओ आराम से नींद आ जाती है।
जी, जी। हम्म। जी, जी। जी, जी। जी।
तो सुबह और शाम अगर हम अपनी लाइफ में ध्यान दें तो बहुत अच्छा। फिर उसके बाद डेली रूटीन भी अगर हम डिसिप्लिन रखते हैं तो बहुत अच्छा होता है, है ना।
हम्म, हम्म।
उसके बाद हम फिजिकल एक्सरसाइज करें, फिर डाइट प्रॉपर लें, है ना, सारा दिन, और सोशल सर्विस करें तो बहुत ही अच्छा।
जी, जी। जी। जी।
डॉक्टर Pushpa Pandey ji, आपने जो मेनोपॉज से संबंधित बातें बताई, और ये कोई समस्या नहीं है, इसको हर महिला को इस स्टेज से गुजरना पड़ता है और इस स्टेज में खुश रहें और खुशी बांटें।
बिल्कुल कोई बिल्कुल।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर Pushpa Pandey ji, आपने इतनी अच्छी बातें बताई, धन्यवाद।
नमस्कार, ओम शांति।
हर समय हर पल हमें खुश रहना चाहिए। ज़िंदगी के इस पड़ाव में हर एक महिला को इससे गुजरना है और गुजरना अर्थात जैसे बताया कि हमको कुछ अपने जीवन में नई कला लेकर आना है, कुछ नया करना है, कुछ नया उमंग उत्साह जगाना है, क्योंकि आपको परिवार की, समाज को और संसार को ज़रूरत है। और जब आप खुश रहेंगे, हैप्पी रहेंगे तो संसार को भी खुश कर पाएंगे। इसी के साथ हम फिर मिलेंगे इस स्वस्थ परिचर्चा में। जब तक के लिए धन्यवाद। ओम शांति।
नमस्कार।